हेलो एवरीवन, लेखपाल के तीसरे वीडियो में हम लोगों का स्वागत है। इससे पहले हम लोगों ने बात की थी प्रमुख कृषि संस्थान के बारे में, उसके बाद में मैंने वीडियो बनाया था नाबार्ड के बारे में, और उसी में ही हमने क्या किया था, एमजी नरेगा को भी समझा था। तो थर्ड वीडियो है हमारा किससे रिलेटेड, जिसमें हम लोग बात करेंगे कि प्रमुख फसलों के बारे में, जैसे चावल हो गया, गेहूँ हो गया, कपास हो गया, इन सब के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। क्योंकि प्रीवियस ईयर के पेपर अगर आप लोगों ने देखे होंगे तो आप लोगों को ये पता चल रहा होगा कि किस्मों से रिलेटेड या फसलों से रिलेटेड भी कई सारे क्वेश्चंस जो हैं, एक से दो क्वेश्चन हमारे में बन रहे हैं। तो आज हम लोग पूरा कवर कर लेंगे उसमें एक ही वीडियो के अंदर। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं चावल के बारे में। तो चावल देखिए क्या है, चावल का जो कुल है, जो चावल और गेहूं दोनों का जो कुल है वो दोनों के ग्रेमिनी ही कुल से हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, इसमें खाने वाली फसलें वगैरह आती हैं, तो ये इन दोनों का चावल है या गेहूं है, तो ये दोनों के दोनों ग्रेमिनी कुल से हैं, ठीक है। अगर हम लोग बात करें चावल के वनस्पतिक नाम के बारे में या रासायनिक नाम के बारे में, तो इसका नाम है ओराइजा सटाइवा, ठीक है। बहुत ज़्यादा पूछा गया है, कई सारे पेपर्स में डायरेक्ट पूछ लिया जाता है चावल का वनस्पतिक नाम क्या है, तो ओराइजा सटाइवा इसका नाम होता है। इसके लिए जलवायु कैसी चाहिए होती है, तो जलवायु उष्णकटिबंधीय जलवायु जो है वो चावल के पकने के लिए चाहिए होती है। धान यानी चावल में क्या होता है, धान की खेती होती है, और धान की खेती के लिए क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। जहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी वगैरह पाया जाता है वहाँ पर इसकी पैदावार बहुत ज़्यादा की जाती है। अपने यूपी में सबसे ज़्यादा वर्षा जो है वो कहाँ पर होती है, आप लोग जानते होंगे 180 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक की वर्षा या 150 सेंटीमीटर तक की वर्षा कहाँ दर्ज की जाती है, गोरखपुर में दर्ज की जाती है, जीपी के यानी गोरखपुर में दर्ज की जाती है। तो यानी गोरखपुर की तरफ के इलाके जो कि पूर्वी इलाके हैं, उत्तर पूर्वी इलाके उत्तर प्रदेश के, वहाँ पर इसकी पैदावार जो है वो ज़्यादा होती है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे इसकी उष्णकटिबंधीय जलवायु हो गई, गर्मी इसके लिए ज़्यादा चाहिए, और धान की खेती जो है वो एक तरीके से खरीफ की फसल मानी मानी जाती है, यानी खरीफ की फसल यानी इसको गर्मी में बोया जाता है और सर्दियाँ आते आते इसको काट लिया जाता है। यानी इसकी जो पैदावार होती है या बुआई होती है वो जून से जुलाई में इसको बोया जाता है और सितंबर से अक्टूबर की तरफ इसको काट लिया जाता है। तापमान की अगर बात करें तो इसके लिए औसत तापमान कितनी ज़रूरत होती है, तो 24 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान जो होता है वो इसके लिए औसत तापमान की हम लोग बात कर रहे हैं, ज़्यादा भी हो सकता है लेकिन इससे कम नहीं होता है, लेकिन ज़्यादा ही हो सकता है तापमान। औसत वर्षा की बात करें तो डेढ़ सौ सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा जो है ऐसे इलाकों में मतलब इसकी चावल की पैदावार ज़्यादा होती है, जैसे गोरखपुर हो गया, वाराणसी हो गया, प्रयागराज हो गया, तो ये जितने भी इधर के इलाके हैं और ऊपर की तरफ चले जाओ, महाराजगंज वगैरह चले जाओ, तो इस तरफ जो होती है वो चावल की पैदावार बहुत ही ज़्यादा होती है, क्योंकि यहाँ पर बारिश जो है वो सर्वाधिक होती है। और अगर हम लोग बात कर लें इस तरफ की आगरा की, मथुरा की, तो इस तरफ जो बारिश है वो सबसे कम होती है, इस वजह से इधर साइड चावल की पैदावार जो होती है यानी बुंदेलखंड इलाका जो है वहाँ पर चावल की पैदावार जो होती है वो बहुत ही कम होती है। उर्वरक की अगर बात करें तो इसके लिए कैसे क्या उर्वरक की आवश्यकता होती है, तो यानी इसमें जो होता है वो 80 से 120 किलोग्राम नाइट्रोजन पर हेक्टेयर की इसमें आवश्यकता होती है। हम सभी लोग जानते हैं कि जितनी भी मिट्टियाँ पाई जाती हैं, जितनी भी मिट्टियाँ पाई जाती हैं उनमें दो की कमी बहुत ही ज़्यादा पाई जाती है। सबसे पहला होता है नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बाद में क्या होता है, ह्यूमस। ठीक है, तो ह्यूमस, ये दो चीज़ें हैं, ये हर एक मिट्टी में इन दोनों की कमी पाई जाती है। अगर हमें कोई भी फसल उगानी है तो उसके लिए हमें नाइट्रोजन और ह्यूमस की आवश्यकता पड़ेगी। तो इस वजह से क्या होता है, उर्वरक के रूप में 80 से 120 किलो और नाइट्रोजन पर हेक्टेयर जो होता है वो किसकी ज़रूरत पड़ती है, नाइट्रोजन की ज़रूरत पड़ती है। फास्फोरस कितना चाहिए होता है, तो फास्फोरस 40 से 60 किलो तक चाहिए होता है पर हेक्टेयर के हिसाब से। और साथ ही साथ पोटास जो होता है उसकी 40 से 50 किलोग्राम क्या होती है, पर हेक्टेयर ज़रूरत पड़ती है। पढ़ा होगा आपने एन पी के यानी नाइट्रोजन हो गया, फिर उसके बाद पोटास हो गया, फिर फास्फोरस हो गया। तो इस तरीके से क्या होता है, इन सब की ज़रूरत पड़ती है। पोटेशियम हो गया, इन सब की ज़रूरत पड़ती रहती है हमें। फिर देखिए बीज जो होता है, बीज की सीधी बुआई अगर होती है, सीधी बुआई का मतलब होता है कि जैसे आप लोगों ने देखा होगा गांव में किसान हाथ में लेता है ढेर सारा अनाज और उसको इधर उधर इधर उधर ऐसे ऐसे करके क्या होता है, छिड़क देता है। मतलब क्या होता है, क्यारियों में ना लगा करके उसे डायरेक्ट जो छिड़क दिया जाता है मैदानी भागों में इस तरीके से गेहूँ, इसको बोलते हैं सीधी बुआई। तो सीधी बुआई में जो होता है वो पचहत्तर से सौ किलो गेहूँ पर हेक्टेयर के हिसाब से बुआई के लिए लग जाता है। ठीक है, और भारत में जो है वो चावल का कटोरा किसे कहा जाता है, छत्तीसगढ़ उड़ीसा की तरफ के इलाके को बोला जाता है। ठीक है, फिर देखिए इसमें रोपड़ की अगर हम लोग बात करें तो रोपड़ के लिए क्या होता है, 25 से 30 किलोग्राम पर हेक्टेयर की ज़रूरत होती है। ठीक है, औसतन उत्पादन, औसतन उत्पादन की अगर हम लोग बात करें तो 2019 में ये हम लोगों का औसत उत्पादन हुआ था 27.05 क्विंटल पर हेक्टेयर, इतना जो है वो उत्पादन औसतन उत्पादन हुआ था। ये 2019 का आंकड़ा है। ठीक है, चावल के शीर्ष उत्पादक देश की अगर हम लोग बात करें तो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में बुआई जो होती है, अगर क्षेत्रफल यानी ज़मीनी के हिसाब से देखी जाए तो भारत में ही होती है सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल के हिसाब से बुआई। लेकिन जो उत्पादन होता है वो क्या होता है, चीन में सर्वाधिक होता है। क्यों? क्योंकि चीन में जो होता है वो पर हेक्टेयर उत्पादन ज़्यादा होता है, मतलब वहाँ पे जो फसल बोई जाती है उसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है। उसका कारण क्या है, आप लोग जानते हो कि चीनों चीन में जो नहरें हैं उनकी व्यवस्थाएं अच्छी हैं, पानी की व्यवस्था अच्छी है, वहाँ वहाँ के मतलब जितने भी किसान वगैरह हैं वहाँ फर्टिलाइज़र्स अच्छे हैं, साथ ही साथ में वहाँ जो टेक्नोलॉजी है फार्मिंग टेक्नोलॉजी वो भी अच्छी है। इस वजह से उनका जो पर हेक्टेयर जो भी प्रोडक्शन है वो भारत से ज़्यादा है। इसलिए चावल चावल के उत्पादन में क्या होता है, चीन सबसे नंबर वन पे है, फिर भारत, फिर इंडोनेशिया और फिर बांग्लादेश। इसी तरीके से चावल के निर्यातक देश में कौन सबसे ज़्यादा निर्यात करता है, तो हालांकि उगाता चीन ज़्यादा है लेकिन उसकी जनसंख्या भी ज़्यादा है, इस वजह से भारत जो है वो निर्यातक देश में नंबर वन पर है। उसके बाद थाईलैंड है और उसके बाद में वियतनाम है। अब याद रखिएगा शीर्ष आयातक देश कौन सा है, मतलब जो सबसे ज़्यादा अपने यहाँ पे चावल को मंगाता है, तो वो है हमारा ईरान। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको याद रखिएगा। ईरान जो है वो शीर्ष आयातक देश है। शीर्ष चावल उत्पादक राज्य की अगर हम लोग बात करें तो सबसे ज़्यादा चावल कहाँ उगता है, तो आप लोगों को पता होगा कि जैसे ये हम लोगों का भारत बना हुआ है, तो ये जो इधर साइड हमारा पश्चिम बंगाल है, तो जो ये मानसून इधर से होता हुआ इस तरीके से जाता है मानसून हमारा, जो कि हम लोग जानते हैं क्या, अगर इसको ले लो नॉर्थ तो ये ले लो साउथ, तो साउथ ईस्ट मानसून क्या होता है, पहले इधर वर्षा कराता है। तो यहाँ पर क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पानी मिल जाता है। साथ ही साथ में यहाँ गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा भी पाया जाता है, यानी एक तो ज़मीन उपजाऊ, साथ ही साथ पर्याप्त पानी मिलता है, और इस वजह से चावल की खेती जो है वो सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल में होती है, ठीक है। और उसके बाद में उत्तर प्रदेश और उसके बाद में पंजाब। वैसे भी आप लोगों को पता है कि सब्जी उत्पादन में नंबर वन राज्य कौन सा है, पश्चिम बंगाल है। ये करंट का क्वेश्चन है। फिर देखिए पोषक तत्वों की बात करें तो चावल में प्रोटीन जो होता है वो छः से सात परसेंट पाया जाता है। वसा जो होती है यानी फैट जिसकी बात करते हैं, मोटापा बढ़ाने के लिए टू पॉइंट फाइव परसेंट होता है। तो अगर आपको मोटे होना है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग चावल खाना शुरू कर दीजिए। <clears throat> मिनरल्स की अगर बात करें, सॉरी, तो वन पॉइंट वन परसेंट जो है वो इसमें खनिज पाया जाता है और कार्बोहाइड्रेट सबसे ज़्यादा मात्रा में इसमें पाया जाता है सेवेंटी फाइव टू सेवेंटी सिक्स ग्राम। इसको क्या बोलते हैं, प्राइमरी पोषक तत्व बोलते हैं। यानी हम लोग कहते हैं ना कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, कौन सा ऐसा पोषक तत्व है जो प्राइमरी पोषक तत्व कहलाता है, तो याद रखिएगा कार्बोहाइड्रेट को प्राइमरी पोषक तत्व कहते हैं। और ये seventy five to seventy six percent जो है वो चावल से ये मिलता है। फिर देखिए इसमें किस्मों की बात करें, बहुत ही ज़्यादा पिछली बार अमरूद की किस्म पूछी गई थी तो हो सकता है चावल की पूछ ली जाए। तो साकेत, गोविंद, कावेरी, रत्ना, जया, सरजू, मैसेरी, पूजा थर्टी थ्री, ये पूसा थर्टी थ्री ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लूना श्री ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। जमुना, महेश्वरी, लूना, माही, सुगंधा, तो ये जितनी भी क्या कहते हैं फसलें बताई हैं किसमें, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसमें से साकेत जो है वो सबसे प्रसिद्ध जो है चावल की किस्म है, ठीक है। फिर उसके बाद में चावल का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष जो है वो कहाँ कब घोषित किया गया है, दो हज़ार चार को घोषित किया गया है, ठीक है। बाजरे का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष दो हज़ार तेईस को घोषित किया गया है। ये करंट के क्वेश्चन है। तमिलनाडु एवं पश्चिम बंगाल में क्या होता है, पूरे वर्ष चावल की खेती की जाती है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जो जो तमिलनाडु वाला एरिया है ये यहाँ पर क्या होती है, सर्दियों में भी बारिश होती है, क्योंकि यहाँ पर लौटते हुए मानसून से, यानी जो ये कोरोमंडल का तट है, यहाँ पर लौटता हुआ मानसून भी क्या कराता है, वर्षा कराता है। और लौटते हुए मानसून से वर्षा होने के कारण यहाँ पर पानी की क्या होती है, पर्याप्त मात्रा पाई जाती है, और इस वजह से तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल में क्या होता है, पूरे वर्ष चावल की खेती होती है, ठीक है। फिर अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर <clears throat> देखिए इस तरीके से इसको थोड़ा मैं वो कर लेता हूँ।
हाँ, तो अब यहाँ पर देखिए सितंबर से अक्टूबर में सर्दी की किस्म जो उगाई जाती है वो उसको बोलते हैं अमन, वर्षा की किस्म का इसका नाम है औस, और गर्मी की किस्म का नाम है बोरो या वोरो जिसको बोला जाता है। अब देखिए चावल से रिलेटेड कुछ अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है जो कि मैंने आप लोगों को पहले वीडियो में भी पढ़ा दिया, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो इंपॉर्टेंट संस्थान की वीडियो आप लोग देख लीजिएगा। इसमें देखिए अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ है, तो सबको पता है मनीला फिलीपींस में है। और भारत में, भारत में भी एक अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र है, भारत के अंदर भी अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान एक केंद्र है जो कि वाराणसी यूपी में है। केंद्रीय चावल अनुसंधान बताया था कटक उड़ीसा में है। और भारतीय चावल अनुसंधान मैंने बताया था कि जो, वो जहाँ पर भारतीय मांस अनुसंधान केंद्र था वो कहाँ पे था, हैदराबाद तेलंगाना में। तो चावल की भी ज़रूरत है वहीं पे पड़ेगी, तो इस वजह से चावल अनुसंधान केंद्र क्या था, हैदराबाद में ही था। ठीक है, तो I hope आप लोगों ने अभी तक इसके बारे में बहुत अच्छे से दे, देख लिया होगा चावल के बारे में। अब हम लोग बात करते हैं गेहूं के बारे में। तो मैंने पहले ही बोला था कि जो चावल और गेहूं का कुल है वो दोनों का सेम है, तो ये भी ग्रेमिनी कुल से ही है। उसका क्या नाम था चावल का, ओराइजा सटाइवा, और इनका नाम है ट्रिटिकम सटाइवम। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे सटाइवम और सटाइवा वो भी सेम मिल रहा है एक तरीके से। तो धान की खेती एक तरीके से अनाज है, तो अनाज में क्या है, ग्रेमिनी परिवार के आ गए। जलवायु कैसी चाहिए होती है, समशीतोष्ण। आप लोगों को पता है कि इनको सर्दी में बोया जाता है और गर्मी के आते आते इनको काट लिया जाता है। जन्म स्थान इसका कहाँ माना जाता है कि गेहूँ कहाँ से आया है हमारे भारत में, तो मध्य एशिया से माना जाता है। मध्य एशिया में वो चे जे आ जाते हैं, मंगोलिया हो गए, तो इधर चाइना हो गए, तो ये सब आ जाते हैं मध्य एशिया के। फिर आया भारत, इंडोनेशिया, ये क्या होते हैं, चावल ज़्यादा उगाते हैं। ठीक है, तापमान की बात करें तो तापमान भारत इंडोनेशिया क्या है, ये इनको माना जाता है चावल की उत्पत्ति कहाँ से हुई, तो भारत और इंडोनेशिया से ही चावल की उत्पत्ति हुई है। ठीक है, और इसका गेहूं का जन्म स्थान कहाँ माना जाता है, तो मध्य एशिया माना जाता है। तापमान की ज़रूरत क्या पड़ती थी, तो याद करना उसमें मैंने बताया था 24 डिग्री सेंटीग्रेड, मैंने कहा था इसके अब हो अब हो सकता है। और गेहूं क्या है जो कि सर्दियों में बोया जाता है, तो इस वजह से सर्दी में जो बोई जाती हैं वो है रबी की फसल। ठीक है, और गर्मी में बोई जाती है वो खरीफ की फसल, तो ये सर्दी में बोई जाती है तो इस वजह से ये रबी की फसल है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इनके लिए तापमान की ज़रूरत होगी 10 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान इसके लिए ज़रूरी होता है। रबी की फसल नवंबर दिसंबर में इसको बोया जाता है और मार्च अप्रैल के आते आते इनको काट लिया जाता है। बुआई में कितना लगता है गेहूँ, तो एक कुंटल एक तरीके से कह दिया जाए तो 100 किलो पर हेक्टेयर गेहूँ की आवश्यकता होती है। जैसे उसमें पोषक तत्व की बात की गई थी, तो चलिए इसमें भी पोषक तत्व की बात हम लोग कर लेते हैं। तो इसमें प्रोटीन जो है वो 8 से 15% पाया जाता है। फैट उसमें कितना था, 2.5% था, तो इसमें कितना पाया जाता है, डेढ़ परसेंट पाया जाता है। खनिज उसमें 1.1% था, यानी मिनरल्स जो थे उसमें 1.1% और इसमें 2% पाए जाते हैं चावल के हिसाब से। कार्बोहाइड्रेट में वहाँ पर देखिए 75% दिया था, चावल में, और यहाँ पर कितना दे रखा है हम लोगों को seventy, sixty five to seventy percent दे रखा है। तो कार्बोहाइड्रेट इसमें इतना पाया जाता है। अब देखिए अगर शीर्ष उत्पादक देशों की बात करें, फिर राज्यों की बात करेंगे। अगर शीर्ष उत्पादक देशों की बात करें तो फिर से चाइना जो है वो नंबर वन पर है उत्पादन में, क्योंकि इसका पर हेक्टेयर उत्पादन जो है वो ज़्यादा है भारत से, वो मैं आपको बता चुका हूँ। सेकेंड नंबर पर इसमें भी भारत आता है, फिर रूसी संघ यानी वर्तमान रशिया, ठीक है, जिसे पहले यूएसएसआर कहते थे, फिर अमेरिका और फिर उसके बाद में फ्रांस आता है। शीर्ष उत्पादक राज्यों की बात करें तो उत्तर प्रदेश पूर्ण नंबर वन पर है, गेहूं के उत्पादन में नंबर वन स्थान पर है। पूरे देश का एक तिहाई गेहूं जो है वो उत्तर प्रदेश उगाता है, यानी बत्तीस दशमलव पाँच नौ परसेंट, फाइव नाइन परसेंट जो है वो भारत गेहूँ उगाता है। That means if we produce hundred kilogram गेहूँ, then जो हमारा उत्तर प्रदेश है वो क्या होता है, थर्टी टू किलो और फाइव हंड्रेड नाइन्टी ग्राम्स जो है वो क्या करता है, केवल और केवल हमारा उत्तर प्रदेश उगाता है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में भी सबसे ज़्यादा कहाँ पर उगाया जाता है, तो गोरखपुर में सर्वाधिक उगाया जाता है। फिर आता है मध्य प्रदेश और उसके बाद में थर्ड नंबर पे पंजाब आता है। इसकी किस्में क्या होती हैं, तो इसकी किस्मों के बारे में बात करें तो ये इंपॉर्टेंट है, इसकी पूछी जा सकती हैं। तो सोनालिका, अर्जुन, कुंदन, अमर, भवानी, कल्याण सोना, पूसा, पूसा किरण, H S five forty two, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और नीलगिरी जिसका नाम है H W one zero nine eight, Pusa Malvi है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये पूसा, पूसा करके जो ये दोनों हैं ये बहुत ही ज़्यादा पूछी जाती हैं, और साथ ही साथ ये जो सोनालिका है ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर मक्का की अगर बात करें तो मक्का कैसी है, खरीफ की फसल है। खरीफ कब बोई जाती है, गर्मियों में, मई जून में बोई जाती है, अगस्त सितंबर में काट ली जाती है। इसका जन्म स्थान मध्य अमेरिका को माना जाता है। मक्का आप लोग जानते ही हैं कि जो ग्रेट लेक्स का एरिया होता है, यानी कनाडा और यूएसए की सीमा पर पांच लेक्स पाई जाती हैं, ठीक है। उस एरिया में क्या होता है, ऐसे ऐसे करके फाइव लेक्स जो हैं वो आपस में जुड़ी हुई हैं, और इसी में प्रेरी घास के मैदान में ही सबसे ज़्यादा मक्का होती है। वहाँ इतनी ज़्यादा मक्का होती है कि जो मक्का होता है वो जानवरों को खिला दिया जाता है, जिससे दूध की पैदावार भी जो होती है वो ज़्यादा होती है अमेरिका में, ठीक है। तो एक तरीके से देखा जाए सबसे ज़्यादा तो उत्तरी अमेरिका में ही होता है, ठीक है। और साथ में कहाँ पर, कनाडा और अमेरिका की सीमा पर। तो आप लोग बताइएगा कनाडा और कमेंट में बताइएगा कनाडा और अमेरिका की सीमा को निर्धारण करने वाली लाइन कितने डिग्री की है, ठीक है। तो कितने डिग्री की लाइन है तो वो आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि जो कनाडा और अमेरिका के बीच की सीमा है निर्धारण करने वाली लाइन कितने डिग्री की है, ठीक है। फिर वहाँ पर देखिए जलवायु उपोष्णकटिबंधीय चाहिए होती है, पोषक तत्वों में कार्बोहाइड्रेट 79%, फैट सबसे ज़्यादा पाया जाता है 5%, प्रोटीन जो है 5% पाया जाता है, और राख एस जो है वो भी इसमें पाई जाती है, यानी टू परसेंट राख इसमें पाई जाती है। अब याद रखिएगा मक्का को अनाजों की रानी कहा जाता है। शीर्ष उत्पादक देशों में अमेरिका आपको बता ही दिया, उसके बाद चाइना, उसके बाद ब्राज़ील, उसके बाद अर्जेंटीना एंड then Ukraine. Bharat का यानी इंडिया का जो है वो इसमें सेवेंथ स्थान है। शीर्ष मक्का उत्पादक राज्य अगर भारत में बात की जाए तो कर्नाटक है, और कर्नाटक में एक और प्रोडक्ट भी ज़्यादा मात्रा में उगाया जाता है जिसे हम लोग कॉफ़ी कहते हैं। मध्य प्रदेश, उसके बाद तेलंगाना। सबसे बड़ा आयातक देश जो अपने यहाँ पर मक्का को मंगाता है वो जापान मंगाता है, याद रखना। अमेरिका और जापान के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है जिसके तहत जापान पर कोई हमला करेगा तो अमेरिका उसकी सुरक्षा करेगा। That means ये दोनों बहुत अच्छे दोस्त हुए। तो सबसे ज़्यादा जो अमे मक्का है वो अपने दोस्त को ही देगा और किसको देगा, जापान को देगा। तो याद रखना सबसे बड़ा आयातक देश जो है वो जापान है। और इसी तरीके से मैंने जो चावल में बताया था वो सबसे बड़ा आयातक देश ईरान को बताया था, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोग याद रखना। सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन होगा, जिसके यहाँ सबसे ज़्यादा उगती होगी, यानी अमेरिका हो गया, ठीक है। बाजरा के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो अगर हम लोग बाजरा के बारे में बात करें तो बाजरा में क्या हो गया हमारा कि खरीफ की फसल है, जुलाई में बोई जाती है, अक्टूबर नवंबर में काट ली जाती है। जन्म स्थान इसका क्या है, अफ्रीका महाद्वीप है। बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ती है अफ्रीका महाद्वीप कॉन्टिनेंट, आप सभी लोग जानते हैं इसके बारे में, तो अफ्रीका को इसका माना जाता है। बाजरा उत्पादन में क्या होता है कि भारत नंबर वन पर है, नाइजर, फिर उसके बाद में चीन, ये उत्पादक देशों में है। राजस्थान में सबसे ज़्यादा 41.9% उगाया जाता है बाजरा, क्योंकि बहुत गर्मी पड़ती है यहाँ पर। उसके बाद उत्तर प्रदेश 19%, गुजरात दस दस दशमलव जीरो पाँच परसेंट, ये भारत के उत्पादक राज्य हैं। तो I hope आप लोगों ने गेहूँ और बाजरा भी देख लिया होगा अच्छे से। अब हम लोग अपने नेक्स्ट के बारे में देखते हैं इसमें। तो देखिए नेक्स्ट में क्या दिया हुआ है, हम लोगों को गन्ना दे रखा है। तो अगर पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश की व्यापारिक फसल कौन सी है, प्रमुख व्यापारिक फसल, और कुछ भी और दे दिया जाए, कपास दे दिया जाए या कुछ भी दे दिया जाए, तो उन सबको छोड़ करके आप लोग सिर्फ गन्ना मांगे मारेंगे, ठीक है। गन्ना कहाँ उगता है, भाबर क्षेत्रों में उगता है कि तराई क्षेत्रों में? जो ये उत्तर प्रदेश का जो ये ऊपर वाला एरिया है जो इधर पाया जाता है इस तरीके से, आप लोग जानते होंगे, इधर यहाँ पर सहारनपुर हो गया, फिर मुजफ्फरनगर हो गया, बिजनौर, मुरादाबाद, ठीक है। उसके बाद में हम लोग देख रहे हैं कि रामपुर पड़ता है, फिर इस तरीके से बरेली और फिर पीलीभीत, और यहाँ पर जितने भी लखीमपुर खीरी करके यहाँ तक महाराजगंज तक जो एरिया पड़ता है, तो इस एरिया में जो ये तराई का एरिया है इसमें गन्ने की फसल सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या पाए जाते हैं, पानी की पर्याप्त मात्रा पाई जाती है। और साथ ही साथ इसे क्या बोलते हैं, नकदी फसल, वाणिज्यिक फसल भी कहते हैं। चिकनी एवं दोमट मिट्टी के लिए इसकी आवश्यकता होती है। तापमान जो होता है वो 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 26 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप लोग बताइएगा तो यूपी स्पेशल भी शुरू कर दिया जाएगा। अगर आप लोगों को अच्छा लगे वीडियो तो बताइएगा, तो मैं यूपी स्पेशल भी शुरू कर दूंगा, उसकी भी एक लिस्ट बना लूँगा।
वर्षा की ज़रूरत 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर होती है। तो ये जो शिवालिक पर्वत जाता है, शिवालिक श्रेणी जाती है, मोस्टली हवाएं जो इधर आता है हमारा दक्षिण पूर्व मानसून, वो शिवालिक से टकरा कर यहाँ पर क्या करता है, बहुत ही ज़्यादा वर्षा कराता है। इसीलिए कोसी नदी में ज़्यादा बाढ़ आती है और इधर की नदियाँ फुल रहती हैं, तो यहाँ पे पर्याप्त मात्रा में पानी मिल जाता है, इसलिए 100 से 200 सेंटीमीटर तक वार्षिक वर्षा की ज़रूरत होती है। अगर प्रमुख क्षेत्र की बात करें तो पश्चिमी क्षेत्र या तराई का क्षेत्र जो आपको बता चुके हैं। शीर्ष सबसे ज़्यादा कहाँ पर उगाया जाता है ये, तो मुजफ्फरनगर। मुजफ्फरनगर का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ही है क्या हमारा गन्ना है, ठीक है। तो मुजफ्फरनगर का याद रखिएगा, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ही क्या है, गन्ना है। और गन्ने से क्या बनाई जाती है, जेगड़ी यानी गुड़ बनाई जाती है। तो इस तरीके से याद रखिएगा, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट क्या है, गुड़ है वहाँ का। किसानों की राजधानी माना जाता है मुजफ्फरनगर को, ठीक है। अब एमएसपी की बात करें तो दो सौ नब्बे रुपये एक तरीके से एमएसपी इसकी तय की गई है, लेकिन जो गन्ने को दी जाती है उसे एमएसपी नहीं कहते हैं, उसे हम लोग एमएसपी की जगह एफआरपी कहते हैं। एमएसपी लागू कौन करता है, सीएसीपी की मदद से। सीएसीपी क्या करती है, पूरा का पूरा एनालिसिस करती है कि किसानों को बोने में कितनी ज़्यादा लागत लग रही है, उसके बाद उनकी कितनी बचत हो रही है, उसके हिसाब से क्या होता है, सरकार जो होती है वो मिनिमम सेलिंग प्राइस निर्धारित करती है। लेकिन गन्ने के मामले में क्या होता है, एफआरपी निर्धारित की जाती है, फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइस किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से एफआरपी दी जाती है। और एफआरपी दी कितनी जाती है, दो सौ नब्बे रुपये पर क्विंटल के हिसाब से ये चलता है, ठीक है। चीनी वर्ष भारत में अक्टूबर से सितंबर तक मनाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है। सितंबर, अक्टूबर से शुरू होता है, यानी एक अक्टूबर से शुरू होगा, जैसे मैंने आपको वित्तीय वर्ष के बारे में बताया था, और वापस आकर के लास्ट में सितंबर उनतीस तीस सितंबर की तरफ क्या होगा, ये आकर के ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके से भारत में चीनी वर्ष मनाया जाता है। प्रमुख राज्य की अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में तेरह परसेंट भाग पर गन्ना, क्योंकि शिवालिक श्रेणियाँ हैं और तराई का क्षेत्र जो है वो इधर से आ जाती है हमारी गंडक नदी, फिर आ जाती है कोसी नदी, राप्ती नदी, फिर यमुना नदी, ये गंगा आ गई, फिर उसके बाद यमुना आ गई और बीच से दलदली इलाकों से निकलती हुई गोमती आ गई। तो इधर का जो एरिया होता है वो पूरी तरीके से वाटर से फिल रहता है और वहाँ पे अच्छा खासा पानी मिल जाता है, इस वजह से यहाँ पर गन्ने की खेती सबसे ज़्यादा होती है। अब now we are talking about cotton. तो कपास के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो कपास उत्पादन में गुजरात एवं महाराष्ट्र जो है उस नंबर वन पर है, ठीक है। मैंने आपको बताया था इससे पहले जो अनुसंधान बताया था, तो राष्ट्रीय कपास उत्पादन अनुसंधान केंद्र मैंने कहाँ पर बताया था, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। मैंने उसमें बोला था कि आप लोग गुजरात नहीं लगाएंगे, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा जो मैंने बताया था राष्ट्रीय कपास उत्पादन केंद्र, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा वो कहाँ पर है, ठीक है। यूपी जो है वो गंगा यमुना दोआब में, दोआब के क्षेत्र में कपास की खेती सबसे ज़्यादा होती है तथा रुहेलखंड के प्रदेश में इसकी खेती सबसे ज़्यादा होती है। टेम्परेचर जो होता है वो 15 degree centigrade to 35 degree centigrade होता है। किसमें जो होता है किस्में जो होती हैं इसकी, ये यूपी देसी के नाम से होती है। अब देसी कुछ और ना समझ लीजिएगा, ठीक है। तो सर्वाधिक यही उगाया जाता है। फिर धौलेरा, फिर पंजाबी एवं बंगाली किस्में यहाँ पर उगाई जाती है। इसकी जो बुआई होती है वो जून से जुलाई की तरफ होती है और जो चुनाई होती है वो अक्टूबर से नवंबर में होती है। मतलब चुन चुन करके क्या किया जाता है, इसको हटा दिया जाता है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर क्या होता है, आलू जो है, आलू के बारे में बात करते हैं। आलू कैसी फसल है, वो रबी की फसल है हमारी। अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है तथा फरवरी मार्च में इसकी खुदाई कर ली जाती है। यूपी में जो है वो आलू उत्पादन में प्रमुख स्थान रखता है, यानी प्रथम स्थान रखता है राज्यों में, नंबर वन स्थान में। प्रमुख जिले में सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, आगरा, फिर उसके बाद हाथरस, फिर फर्रुखाबाद, फिर उसके बाद में इटावा, ठीक है। फिर उसके बाद में देखा है कि आगरा जो होता है, आगरा से आलू जो है, आलू का निर्यात जो है वो विदेशों में किया जाता है तथा आगरा को किस ब्रांड के नाम से विदेशों में निर्यात किया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, तो ताज ब्रांड के नाम से किया जाता है। और लखनऊ से किसका निर्यात किया जाता है, तो आम का। और लखनऊ में कौन रहते थे, नवाब रहते थे, तो इसलिए आम का निर्यात जो है वो नवाब ब्रांड के नाम से किया जाता है, ठीक है। यूपी में आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ है, तो बाबूगढ़ हापुड़ जो है, ठीक है, बाबूगढ़ हापुड़ जो है वो यहाँ से यूपी का चा उसका आलू अनुसंधान केंद्र है यूपी में, ठीक है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं, इसमें यहाँ पर कुछ नोट वगैरह देख लेते हैं, फिर जो फल वगैरह है उसका एक अगला वीडियो बना देंगे, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा और आप लोगों को देखने में भी बोरिंग लगेगा। फिर कुल कुल कृषि पारिस्थितिक क्षेत्र जो हैं वो कितने हैं, मतलब टोटल भारत में, तो वो हैं बीस। कुल जलवायु क्षेत्र कितने हैं उत्तर प्रदेश में, तो नौ क्षेत्र हैं। कार्यशील जनसंख्या यानी कृषक अगर देखे जाएँ तो कितने हैं, ट्वेंटी नाइन परसेंट कृषक हैं, मतलब जिनके पास अपनी ज़मीन है, और उनमें काम करने वाले मजदूर कितने हैं, तो थर्टी पॉइंट ज़ीरो थ्री मजदूर हैं। अगर टोटल देखा जाए यूपी का एरिया कितना है, तो टू फोर जीरो नाइन करके ऐसे टू फोर जीरो नाइन लिखते हैं, लेकिन जब इसका क्या किया जाता है, अल्पतमांक वगैरह निकाला जाता है तो इधर वन लिख दिया जाता है, क्योंकि फाइव से बड़ी ये संख्या है, यानी twenty four point one million hectare जो है वो क्या पाया जाता है, यूपी का एरिया पाया जाता है। और कुल कृषि योग्य एरिया उसमें से कितना है, यानी eighteen point seven eight million है। वास्तविक बोया गया क्षेत्र जहाँ पर वास्तव में इसे बोया जाता है कृषि योग्य क्षेत्र तो ये है, लेकिन ज़रूरी तो नहीं हर एक कृषि योग्य क्षेत्र में निकल ही आए, कहीं फसल बर्बाद हो जाती है, कहीं के लोग नहीं बोते हैं फसल, तो जो टोटल मिला के एक औसतन जो बोया जाता है वो sixteen point five eight million hectare इसको बोया जाता है, ठीक है। वन किलोमीटर स्क्वायर में हंड्रेड हेक्टेयर होते हैं। वनीय क्षेत्रफल अगर यूपी का देखा जाए तो one four eight zero five point six five kilometre square यानी one point four eight million hectare है। जमींदारी प्रथा का उन्मूलन कब हुआ था, उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। चकबंदी कब से लागू की गई थी, तो उन्नीस सौ चौवन से लागू की गई थी। सीलिंग एक्ट की बात करें तो सीलिंग एक्ट यानी साठ से, सीलिंग साठ, सीलिंग साठ, सीलिंग साठ, तो ऐसे आ रहा है। फिर किसान बही, बही यानी बानवे, बही से बानवे, तो बानवे हो गया। किसान क्रेडिट कार्ड कब से लॉन्च किया गया, वो उन्नीस सौ निन्यानवे से, यानी किसान को अगर पैसा चाहिए हो तो क्रेडिट कार्ड से वो ले सकता है किसान, वो भी किस हिसाब से, जितनी उसकी खेती की भूमि वगैरह होगी, ठीक है। इससे क्या हो गया है कि जो ज़मींदारों के पास में किसान जाते थे या जितने भी लोग क्या करते थे किसानों को अपने चंगुल में फंसाकर उनके से ज़्यादा इंटरेस्ट में पैसा लेते थे, तो वैसा क्या होता है वो अब किसानों के साथ में नहीं होता है। और इसकी शुरुआत किसने की थी उस समय के कृषि मंत्री वगैरह, तो यशवंत सिंह ने की थी उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे के टाइम में, ठीक है। तो आज मेरे ख्याल से जो अनाज वगैरह है या गेहूं वगैरह हैं तो इनके बारे में सब कुछ हो गया है। अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, हम लोग अपने फलों के बारे में बात करेंगे और फल उत्पादक में नंबर वन राज्य कौन सा है आप लोग लिख करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और नहीं भी करेंगे फिर भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाता रहूँगा। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।